Hello guys, welcome to our channel.
Hello guys.
और आज हम लेके six Pakistani stars whose career were destroyed by their blunders का रिएक्शन। एंड ये जो है बहुत इंटरेस्टिंग लिस्ट होगी because ऐसे कौन से स्टार्स थे, हम बहुत सारे स्टार्स को अब जाने लग गए हैं, तो ऐसे कौन से स्टार्स थे जिन्होंने अपना करियर की ऐसी तैसी फेर दी थी क्योंकि उन्होंने अपना ऐसा कुछ ना कुछ काम किया होगा। Because हमें क्रिकेटिंग स्टार्स ऐसे बहुत सारे पता है pakistan के, जैसे सलमान बट हो गए, फिर मान लो मोहम्मद आमिर हो गए, मोहम्मद आसिफ हो गए, जो इतने कमाल के टैलेंटेड क्रिकेटर्स थे, लेकिन वही एक, एक छोटी गलती की वजह से और साथ में देखा जाए तो वही एक पैसे के लालच की वजह से वो अपना कहीं ना कहीं पूरा का पूरा इतना बढ़िया करियर बर्बाद करके चले गए और इतना बड़ा टैलेंट वेस्ट हो गया।
हम्म।
अब यहाँ पे देखते हैं कि ऐसे कौन से बाकी सेलिब्रिटीज़ हैं जिन्होंने अपना ऐसे करियर बर्बाद कर दिया।
और सबसे बुरा यही वो लगता है कि जब आप ना कुछ चीज़ मतलब आप अपने बचपन से चाहते हो कि नहीं मेरे को ये करना है, करना है, करना है, करना है, और आप ना वो चीज़ हासिल भी कर लेते हो, लेकिन आपकी किसी छोटी या बड़ी गलती की वजह से आपको वो चीज़ छोड़नी पड़ती है, तो सबसे गंदा वही टाइम होता है। और इंडिया में भी ऐसे काफ़ी ज़्यादा सेलिब्रिटीज़ है जिन्होंने मतलब जो बनना चाहते थे स्टार्टिंग से एक्टर एक्ट्रेसेस, लेकिन उनको उन्होंने कुछ गलती करी या फिर उनके साथ कुछ ऐसा हुआ कि उनको छोड़ना पड़ा। तो मुझे ऐसे लगता है वो सबसे वर्स्ट चीज़ होती है। और मैं लिटरली देखने के लिए एक्साइटेड हूँ कि लाइक ये ऐसे क्या, क्यों उन्होंने छोड़ा, उन्होंने अपनी मर्जी से छोड़ा, उनकी क्या गलती थी कि उन्होंने छोड़ा। तो मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ।
वही वो कहते हैं ना, जैसे ताज हर कोई नहीं संभाल पाता, तो इसलिए जब कोई ऊपर पहुंचता है तो कुछ ना कुछ गलती कर बैठता है।
हम्म।
तो देखते हैं इस वीडियो में क्या है, आप भी देखो हम भी देखते हैं। लेट्स
ਉਹਦੇ ਆਮਰ ਵੀ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੋਣਾ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਖਿਲਾਫ ਹੈ ਨਾ।
क्यों?
ਅੱਛਾ ਜੀ,
ਵਿਲਾ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਖਿਲਾਫ ਉਹ ਹੋ ਗਿਆ।
एक चाहिए भाई।
मुझे तो घर चाहिए, विला चाहिए जो आपने हामिद को दिया।
नहीं
नहीं, मुझे अब दें, आज दें।
अभी तो मेरे काम ही कुछ नहीं हुए, मेरे तो सारे सवाल पड़े हैं अभी।
I know, वो कर लेंगे हैंडल।
पूछे ना।
ले जी, मैसेजेस भी आने शुरू हो गए। तो मुझे मुझे मिल गई है, मुझे मिल गई है इंस्ट्रक्शन। मलिक साहब को कोई नहीं टोकेगा।
अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है सुमैर और आप देख रहे हैं सभी सुमैर यूट्यूब चैनल।
ये क्या चल रहा था?
दोस्तों, बाज़ औक़ात इंसान शोहरत की बुलंदियों पर उड़ रहा होता है और उसका गुरूर और तकब्बुर भी उरूज पर होता है, क्योंकि वो सोचता है कि जिस शो को मैं होस्ट कर रही हूँ या कर रहा हूँ उस शो से मुझे कोई हिला नहीं सकता, क्योंकि मेरे ताल्लुकात चैनल के हेड तक हैं और वो अपनी दुनिया में खुद ही खड़पैंच बने होते हैं। लेकिन जाने अनजाने में उनसे ऐसी गलती सरजद होती है जिसकी वजह से ना सिर्फ उनको शो से निकाला जाता है बल्कि उस शो को भी बंद कर दिया जाता है और सजा के तौर पर
हम्म इनसे भी हुई है। ओ
ओ।
उस चैनल को भी कई दिनों तक बैन कर दिया जाता है। तो आज की इस वीडियो में आपको मैं कुछ ऐसे ही मेजबानों और शोज के बारे में बताऊंगा जिनके बारे में सुनकर आप काफी हैरान होंगे। तो मजीद आगे बढ़ने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर क्लिक करना हरगिज मत भूलिएगा। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सनम जंग ने अपने करियर का आगाज एज ए वीजे किया और अपने बेहतरीन होस्टिंग स्किल्स की वजह से फहद मुस्तफ़ा के मॉर्निंग शो छोड़ने के बाद हम टीवी ने इनको सिलेक्ट कर लिया। सनम ने कई साल खुशी खुशी ये शो किया और बकौल इनके ही कि वो कभी भी इसको छोड़ना नहीं चाहती थी, लेकिन
वाह,
हम्म।
किस्मत को कुछ और ही मंजूर था।
हाँ
मॉर्निंग शो के कंटेंट के बारे में तो आप सब जानते ही हैं कि कितना अजीब होता है। कभी अदाकाराओं की मासियों का कंपटीशन चल रहा होता है और कभी सस्ती रेटिंग हासिल करने के लिए वाहियात नाच गाना चल रहा होता है।
है
लेकिन
ओ
हम्म।
सनम ने रेटिंग की रेस में सबसे आगे निकलने के लिए ऐसा काम कर दिया कि अच्छे अच्छों को पीछे छोड़ दिया।
क्या?
इन्होंने अपने शो पर एक मेकअप कंपटीशन करवाया और ब्यूटिशियंस को ये चैलेंज दिया कि आपके सामने ये गोरी रंगत वाली लड़कियां बैठी हैं, आपने इनका रंग काला करना है बिल्कुल
ओ कितना
और
हबशियों की तरह, और
रेसिस्ट है।
रेसिज्म रेसिज्म।
फिर इनका मेकअप करना है और जो सबसे अच्छा काला रंग करेगा वो जीत जाएगा। अब जाहिर है जिस तरह का ये बेकार चैलेंज था, रिजल्ट भी वैसा ही आना था।
ओ
जब ये शो ऑन एयर आया तो लोगों ने सोशल मीडिया पर एक तहलका मचा दिया। लोगों का ये कहना था कि ये सिर्फ सस्ती रेटिंग हासिल करने के लिए काले रंग का मजाक उड़ाया गया है। इसके
हम्म
सीरियसली ये तो था ही।
बाद ये शो सिर्फ चंद दिन ही चल सका। पहले तो सनम जंग को इस शो से निकाला गया और बाद में शो को भी बंद कर दिया गया और हम टीवी ने दोबारा कभी भी मॉर्निंग शो चलाने की हमाकत नहीं की।
तो कोई एडिटर ने, किसी ने रोका नहीं है शो को एयर करने से पहले?
इस शो से फारिग होने के बाद सनम जंग ने ड्रामों में अपनी किस्मत आजमाने की कोशिश की, लेकिन लोगों ने उनको कोई खास पसंद न किया और एक के
ओ लो।
ऑब्वियसली एक बार नजरों से गिर जाता तो।
बाद एक ड्रामा उनका फ्लॉप हो गया। मुबशर लुकमान।
हम्म
मुबशर लुकमान pakistan के मशहूर तरीन एंकर पर्सन है और इन्होंने अपने कैरियर में ना सिर्फ बहुत बड़ी बड़ी शख्सियात के इंटरव्यूज किए बल्कि बेशुमार लोगों को एक्सपोज भी किया।
लुकमान मुबशर।
मुबशर लुकमान ने शुरू से ही सब पर अपना यही इंप्रेशन बनाए रखा कि वो जो बोलते हैं सच बोलते हैं और सच के सिवा कुछ नहीं बोलते।
वाह।
कभी किसी को ललकारते और कभी किसी को डराते। और फिर एक दिन एक शख्स ने इनके लेक्चर से तंग आकर इनको ही एक्सपोज कर डाला। हुआ कुछ यूं कि एक दिन
हाँ।
हाँ,
मुबशर लुकमान ने ऐलान किया कि आज मैं pakistan की सबसे मोटी सामी मलिक रियाज का खरा खरा इंटरव्यू करूंगा और इनसे इनकी करप्शन के हवाले से बहुत सारे सवालात करूंगा और मलिक रियाज इनके जवाबात नहीं दे पाएंगे। लोग मुबशर लुकमान के इस कदम से बहुत खुश हुए और इनको बहुत अप्रिशिएट किया।
वाह।
लेकिन जब इंटरव्यू के कैमरे के पीछे के मनाजिर लीक हुए तो लोगों ने मुबशर लुकमान का असल चेहरा देख लिया और फिर लोगों ने इन पर यकीन करना बिल्कुल छोड़ दिया।
Behind the scenes.
और फिर इस लीक वीडियो में साफ साफ दिखाई और सुनाई दिया जा रहा है कि एक प्लांटेड इंटरव्यू है और इस इंटरव्यू का मकसद सिर्फ और सिर्फ मलिक रियाज के इमेज को अवाम के सामने बेहतर बनाना था।
वो छोड़ दिया ऑब्वियसली।
इंटरव्यू के दौरान दोनों एंकर को मुख्तलिफ सियासी शख्सियात के कॉल्स मौसूल हुए और इनको हदायत दी गई कि ना तो मलिक साहब से कोई उल्टा सीधा सवाल किया जाए और ना ही इनकी बात को टोका जाए।
ओ
यहाँ तक कि ये दोनों मलिक साहब को सवालों के जवाबात भी बता रहे हैं, जब हम ये सवाल करें तो आप इसका ये जवाब देना।
वो
मुबशर लुकमान को ये कहते हुए भी सुना जा सकता है कि इस सब
ये तो
हद होती है।
के बदले मुझे आपसे वैसा ही घर और विला चाहिए जैसा आपने हामिद मीर को दिया। नेक्स्ट है मोहसिन अब्बास। मोहसिन अब्बास बहुत ही टैलेंटेड स्टार हैं और ये एक्टिंग, डांसिंग और सिंगिंग सब में ही बहुत महारत रखते हैं।
कैसा है ये चीज तो भाई।
इन्होंने अपने करियर का आगाज मशहूर टीवी शो मज़ाकरात से किया और इस शो में इनको डी जे के नाम से जाना जाता था
डी जे।
हम्म।
और इनके गानों का सेगमेंट सबको बहुत पसंद था। इस शो के जरिए इनको फिल्मों और ड्रामों में काम करने का मौका मिला और इन्होंने कई सुपर हिट फिल्में और ड्रामे दिए। लेकिन अभी इनकी किस्मत का सितारा चमकना शुरू ही हुआ था कि इनका जवाल आ गया। हुआ कुछ यूं कि मोहसिन अब्बास की अहलिया फातिमा सोहेल ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें इन्होंने इन पर कई इल्जामात लगाए और ये भी कहा कि मेरा शोहर मुझे मारता भी है और खर्चा भी नहीं देता, और अपनी बात साबित करने के लिए तस्वीर भी पेश की। मोहसिन अब्बास ने भी अपने दिफा में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि ये सब इल्जामात झूठे हैं और ये भी कहा कि एक घिनौनी साजिश के तहत मुझे फंसाया जा रहा है।
ओ
लेकिन किसी ने मोहसिन का यकीन ना किया और दुनिया टीवी ने बदनामी से बचने के लिए मज़ाकरात शो से मोहसिन को निकाल दिया। इसके अलावा तमाम
तो ये सच था कि झूठ था?
ये तो गलत चीज है।
चैनल्स ने इनको किसी भी ड्रामे या फिल्म में काम देने से इनकार कर दिया। यूं मोहसिन का चमकता हुआ कैरियर यकदम बर्बाद हो गया। मोहसिन बार बार सोशल मीडिया पर आकर अपनी सफाई पेश करते रहे, लेकिन किसी ने इनकी बात का यकीन न किया और वो कई साल तक बेरोजगार रहे।
ओ ओ
लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता काफी कोशिशों के बाद आपको नए प्रोजेक्ट्स में वो कहीं ना कहीं नजर आ रहे हैं। आयशा सना pakistan की मशहूर अदाकारा और मॉर्निंग शो होस्ट हैं।
तो उनका केस प्रूव हुआ कि नहीं हुआ?
जब वो पी टी वी पर मॉर्निंग शो मीना बाजार करती थी तब इनकी फैन फॉलोइंग बहुत ज़्यादा बढ़ी और सब इनको बहुत ज़्यादा पसंद करते थे क्योंकि ये बहुत ही प्यार से और अच्छे तरीके से कैमरे के आगे अपनी ड्यूटी सर अंजाम देती और सब यही समझते थे कि असल जिंदगी में भी ऐसी ही स्वीट होंगी। लेकिन हकीकत जब
वाह।
हम्म।
सबके सामने आई तो सब हैरान और परेशान हो गए।
ओ
आयशा सना के शो की एड ब्रेक के दौरान बनाई जाने वाली एक वीडियो
कितना गुस्सा हो रही है।
हाँ, ये हमने शायद देखी है।
लीक हुई जिसमें वो कैमरामैन, मेकअप आर्टिस्ट और बाकी अमले पर बहुत ज्यादा गुस्सा कर रही हैं और गालियां भी दे रही हैं और खुसूसन ये बात वो बार बार कह रही है कि मेरी तस्वीर को ब्राइट करो, मैं टीवी पर काली नजर नहीं आना चाहती।
ओ
इनकी वीडियो बहुत ज्यादा वायरल हुई और इन पर बहुत सी मीम्स भी बनी और इंडस्ट्री के लोगों ने इनका बहुत मजाक बनाया। इसके बाद आयशा सना शोबिज़ से गायब हो गई और सालों बाद जब वो दोबारा इस फील्ड में आई तो एक इंटरव्यू में बताया कि जब मैं पी टी वी पर मॉर्निंग शो किया करती थी तब पी टी वी के आला ओहदेदार ने मुझसे खुफिया निकाह कर रखा था और मुझे लारे लगाता रहता था कि बहुत जल्द मैं हमारे रिश्ते का पूरी दुनिया के सामने ऐलान करूंगा।
ओ
लेकिन जब मैं इसके बच्चे की मां बनने वाली थी और इसने मुझे छोड़ने का फैसला किया तब मैंने इसको पूरी दुनिया के सामने एक्सपोज करने की धमकी दी, तो तब वो मुझे रोजाना तंग करने के लिए शो के दौरान कभी मेरा माइक बंद करवा देता और कभी लाइट। एक दिन तंग आकर मैंने शोर किया तो मेरी खुफिया रिकॉर्डिंग करके वीडियो लीक कर दी। शाइस्ता लोधी pakistan की बहुत बड़ी टीवी होस्ट हैं और
कौन सच है कौन झूठा?
क्या पता
आजकल तो वो हमें ड्रामों में अदाकारी करते हुए भी नजर आ रही हैं। शाइस्ता लोधी वैसे तो पेशे के लिहाज से डॉक्टर हैं, लेकिन अपने भाई साहिर लोधी की तरह हमेशा से इनको होस्टिंग का बहुत शौक रहा और इन्होंने अपने होस्टिंग कैरियर का आगाज ए आर वाई के मॉर्निंग शो से किया। और कुछ अरसे बाद जियो ने जब नादिया खान को बैन किया तो शाइस्ता लोधी को मॉर्निंग शो का होस्ट बना दिया। इनका शो जल्द ही हिट हो गया और रेटिंग में भी तमाम मॉर्निंग शोज में से सबसे आगे रहता। लेकिन फिर शाइस्ता लोधी से एक ऐसी गलती सरजद हो गई जिसकी
वाह,
क्या हो गया।
क्या
वजह से इनको रातों रात चैनल से निकाल दिया गया और काफी अरसे तक शाइस्ता लोधी को अंडरग्राउंड भी रहना पड़ा। हुआ कुछ यूं कि जैसे कि आप सब जानते हैं कि मॉर्निंग शोज में सेलिब्रिटीज की शादियां करवाने का रिवाज है। एक दिन शाइस्ता ने शो पर वीना मलिक और असद खटक की शादी करवाई।
है?
शादी की रसूमात के दौरान सेट पर सिंगर्स ने लाइव बैठकर ये कलाम पढ़ा कि अली के साथ है ज़हरा की शादी। अब ये बात तो इंतहाई गैर मुनासिब थी ही कि हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु और साहबजादी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वीना मलिक और असद खटक से मिलाया जा रहा था, लेकिन इसके साथ ही शाइस्ता ने एक बहुत ही घटिया हरकत की।
ओ
कलाम के दौरान वो जूते उठाकर लहराने लगी। ये सब कुछ हर मुसलमान शख्स के लिए नाकाबिले माफी था और शाइस्ता लोधी और जियो के खिलाफ एफ I R दर्ज हुई, जिसके बाद जियो को पंद्रह दिन के लिए बंद कर दिया गया और शाइस्ता को चैनल से निकाल दिया गया। काफी अरसे के बाद शाइस्ता ने अपनी सफाई में इंटरव्यू दिया कि मुझसे वो सब कुछ चैनल ने जबरदस्ती कराया था और दो चैनल्स की लड़ाई में मैं वैसे ही फंस गई।
क्या कमाल की वीडियोस थी यार, लिटरली मेरे को समझ नहीं आ रहा था कौन सच बोल रहा है कौन झूठ बोल रहा है। लेकिन एक चीज़ तो पता है, लाइक मैंने कुछ दिन पहले एक ना टीवी एक्टर है, मेरे को उनका नाम नहीं याद आ रहा, तो उन्होंने मतलब अपने इंटरव्यू में ये बोला था कि लोगों ने ना उनको स्टार्टिंग से ऐसे साड़ी में देखा है, ठीक है, तो लोगों को लगता था कि वो ना साड़ी वाड़ी पहनती थी, लेकिन जब वो मतलब ऐसे पार्टीज़ में जाती थी तो ऑब्वियसली आप प्रोफेशनल लाइफ में और अपनी पर्सनल लाइफ में बहुत ज़्यादा अलग होते हो, तो ऑब्वियसली वो बहुत वेस्टर्न क्लोथ्स पहनती थी, तो लोगों को ना बड़ा वो होता था कि उनके फैंस को कि आप क्यों पहनती हो, आपको हमें आपको ऐसा देखना अच्छा नहीं लगता। तो वही आप जैसे आप कैमरा पे देखते हो ना किसी को उस बेसिस पे जज मत किया करो। लाइक जैसे उन्होंने कहा कि वो बहुत ज़्यादा स्वीट है, और जब उन्होंने उनका रियलिटी में देखा कि वो चिल्ला रही थी, तो आपको नहीं पता कि यार वो किस चीज़ से गुजर रही है, और मतलब जो कैमरा है आपको नहीं पता कि जब कोई भी मतलब कोई भी एक्टर एक्ट्रेस या कुछ भी है वो आए हैं कैमरा में आए हुए, तो उससे पहले उनके साथ क्या हुआ था, उनका क्या मेंटल स्टेट है, आपको नहीं पता। तो मैं तो इतना ही बोलूँगी कि प्लीज़ उस बेसिस पे ऐसे मत जज किया करें। और सीरियसली मुझे ये इतनी फनी लगी और मुझे एक चीज़ नया पता लगा कि ऐसे मॉर्निंग शोज में एक्टर्स वगैरह की शादियां करवा देते हैं, ये हो जाता है। और मोस्टली लोग को यही है कि लाइक कोई सच बोल रहा है, कोई झूठ बोल रहा है। अब हम लोगों को नहीं पता कि कौन सच बोल रहा है, कौन झूठ बोल रहा है, लेकिन जो भी था उनका करियर ख़त्म हो गया है। और अगर ये झूठ के बेसिस पे ख़त्म हुआ है तो तो यार बहुत गलत चीज़ है, है ना। लेकिन अगर सच के बेसिस पे हुआ है तो तो फिर क्या ही बोल सकते हैं। बाकी अगर वीडियो की बात करें तो काफ़ी अच्छी थी।
वही अगर आप पे एक बार इल्ज़ाम लग जाए तो फिर उसके बाद आपका करियर ख़त्म ही हो जाता है इस तरीके से। Because यहाँ पे देखा जाए, और मेनली चीज़ ये है कि मॉर्निंग शोज मेन पंगा चीज़ है, क्योंकि मॉर्निंग शो जैसे वो बता रहे थे खुद ही जो एंकर ही बता रहे थे कि किस तरीके से वहाँ पे सारे के सारे जो कोशिश करते हैं कि भाई जितना हो सके उतना ज़्यादा वो अपनी टी आर पी बढ़ाए, तो उसके लिए वो कुछ ना कुछ और कुछ ना कुछ और करते हैं।
हम्म
और वैसे इंडिया में अभी न्यूज़ चैनल्स की दौड़ चल रही है टी आर पी बढ़ाने के लिए, वो कुछ ना कुछ करते थे। सिमिलरली वो मॉर्निंग शोज पे फोकस रहता है कि मॉर्निंग मेरे ख्याल से सबसे ज़्यादा व्यूअरशिप आती होगी pakistan में, तो वहाँ पर ये लोग कोशिश करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें, तो शादियाँ करवा रहे हैं। फिर वो तो सबसे ज़्यादा बेकार था कि वो रेसिज्म की अलग ही चीज़ थी, वो ब्लैक फेस करवाना। अरे क्या है भाई, शादी का तैयार करो, जिसका सबसे अच्छा सुंदर ब्लैक फेस होगा उसको मैं अवार्ड दूंगी।
हम्म
ये तो आइडिया ही कैसे आया वो ही समझ नहीं आया। बाकी जो बाकी सारे केसेस थे वो सारे ऐसे थे, वो डी जे वाले का ऐसा था कि लाइक उसके साथ अब इल्ज़ाम लगा है, वो कोर्ट में प्रूव हुआ कि नहीं हुआ वो चीज़ नहीं पता कि वो रियल था कि नहीं, क्योंकि वो बाद में आके सफाइयाँ देता जा रहा था देता जा रहा था। और बाकी सारे जो लोग थे उनके साथ अपने अपने इशूज़ थे। कुछ का ये था कि भाई उसने गुस्सा इसलिए किया था क्योंकि उसको चैनल का ओनर बहुत तंग कर रहा था और उसके साथ उसके गैर मतलब अलग से रिलेशन चल रहे थे। भाई बहुत सारी चीज़ें चलती रहती है लाइफ में लोगों की, और वही सारी चीज़ें जो है वो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं उनको हैम्पर करती रहती है। वरना वो वही था कि भाई वो इतनी स्वीट दिख रही थी सामने और वो पीछे से इतनी वो हार्श लग रही थी, तो क्या इनकी रियलिटी थी उनके बारे में नहीं पता, पर ये सारे के सारों ने अपना जो करियर था उनकी ऐसी तैसी फेर दी। तो आप लोगों को कैसा लगा आप ज़रूर बताएगा, इसे लाइक करते जाइए, कमेंट करते जाइए, शेयर करते जाइए और बाय।
और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बाय।